हे दोस्तों दोस्तों आपके मोबाइल नेटवर्क में प्रॉब्लम आ रही है और आप इसका सॉल्यूशन ढूंढ रहे हैं। सो फ्रेंड, आज मैं आपको सिक्स ऐसे बेस्ट ट्रिक बताने वाली हूँ जिससे आप अपने मोबाइल में नेटवर्क ला सकेंगे। इस ट्रिक को आप सभी कंपनी के एंड्रॉयड फ़ोन में अप्लाई कर सकते हैं, जैसे कि Samsung, Nokia, Sony, iPhone, China mobile phones, Motorola, H T C, M I, Xiaomi, Oppo, BlackBerry, L G, Panasonic, Spice, Lava, Sony, Ericsson, Micromax, etcetera etcetera. आप जो भी मोबाइल यूज़ करते हैं एंड आपके मोबाइल नेटवर्क में प्रॉब्लम आ रही है तो आप इन Tricks को अपनाकर अपने मोबाइल नेटवर्क की प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं। सो फ्रेंड, मैं हूँ नेहा और स्वागत है आपका एक बार फिर मेरी यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, एंड्रॉयड फ़ोन में नेटवर्क इशू का होना, एकदम से नेटवर्क ही गायब हो जाना, ये एक आम समस्या है। अक्सर आप देखते हैं कि आपका एंड्रॉयड मोबाइल पूरी तरह से कनेक्टिविटी खो चुका होता है और यह नेटवर्क सिग्नल लाने में असमर्थ होता है। यह काफ़ी हमारे लिए चिंता की बात होती है और आपस वापस नॉर्मल होने में इसे बहुत लंबा टाइम भी लग जाता है। सो आज हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं कि आप अपने मोबाइल फ़ोन का नेटवर्क प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। मोबाइल में नेटवर्क प्रॉब्लम होने के कारण बहुत सारे कारण हो सकते हैं। आपके फ़ोन नेटवर्क में कवरेज एरिया में ना होने के कारण भी नेटवर्क सिग्नल की प्रॉब्लम हो सकती है, या आपके रोमिंग एरिया में होने की वजह से नेटवर्क सिग्नल वीक हो सकती है। और कई बार तो मोबाइल सेटिंग के ख़राब होने से भी नेटवर्क सिग्नल नहीं होते हैं, जैसे कि मोबाइल का एरोप्लेन मोड में हो जाना या सिम कार्ड को सही तरीके से इंसर्ट ना होना, ये छोटे छोटे कारण भी हो सकते हैं। यदि आपने यह सब चेक कर लिया है, इसके बावजूद भी आपका नेटवर्क नहीं आ रहा है, तो प्रॉब्लम का निवारण करने के लिए पहले कुछ सिंपल स्टेप्स को आपको फॉलो करना होगा। यहाँ पर मैं आपको आपसे मोबाइल फ़ोन में नेटवर्क लाने के लिए ऐसे सिक्स Tricks बताऊंगी जिसे आप खुद से कोशिश कर सकते हैं। इन मेथड को शुरू करने से पहले जेन्युइन तरीका ज़रूर अपनाएं। आपको पहले फ़ोन को स्विच ऑफ करने की कोशिश करनी चाहिए, बैटरी को सिम कार्ड को निकालना चाहिए और फिर उन्हें री इंसर्ट करना चाहिए। देखिए कि क्या मोबाइल नेटवर्क एरर नहीं है, फिर फिर भी प्रॉब्लम बनी रहती है तो एक एक करके इन मेथड्स को फॉलो करें। First method, change your mobile setting. इस मेथड का यूज़ करके किसी भी एंड्रॉयड डिवाइस के लिए आप कर सकते हैं। मोबाइल के सेटिंग मेनू पर जाए, सेटिंग मेनू ओपन करें, वायरलेस और नेटवर्क कैटेगरी देखिए, जहां आपको ऑप्शन मोर टैब पर क्लिक करना है, या कुछ एंड्रॉयड मोबाइल में यह option SIM card and mobile network में भी दिखाई देता है। अब मोबाइल नेटवर्क को सिलेक्ट करें, नेटवर्क ऑपरेटर पर क्लिक करें और मैनुअल चॉइस करें। एक बार जब ऐसा आप सेटिंग कर लेते हैं तो इस प्रॉब्लम से छुटकारा पाने के लिए अपने एंड्रॉयड फ़ोन को रिस्टार्ट करें। अब यह अच्छी तरह से काम करने लगेगा। Second method, change your battery. अपने मोबाइल की बैटरी चेंज करें। अपने एंड्रॉयड हैंडसेट के अंदर एक अलग बैटरी लगाने की ट्राई करें। ऐसा करने से नेटवर्क सिग्नल के प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो सकता है। यदि आप ऐसा करने में नेटवर्क सिग्नल वर्क करने लगता है तो इसका मीनिंग है कि आपके पास एक डैमेज बैटरी है जो आपके फ़ोन की हीट की रीज़न के कारण ओवर हीट हो गई थी।
Method three, check your radio signal. Radio signal की सेटिंग गड़बड़ होने से भी इस तरह की प्रॉब्लम हो जाती है, इसलिए रेडियो सिग्नल को सही तरीके से सेट करें। मोबाइल के डायलर में जाए, star hash star hash four six three six hash star hash star dial करें। आपके फ़ोन के स्क्रीन में रेडियो सिग्नल के मेनू डिस्प्ले होगा। यहाँ पर फ़ोन इन्फॉर्मेशन वन और फ़ोन इन्फॉर्मेशन टू आपको दिखाई देगा। अगर आपने सिम को स्लॉट वन में इंसर्ट किया है तो फ़ोन इन्फो वन को सिलेक्ट करें और यदि आपने स्लॉट टू में किया है तो फ़ोन इन्फो टू को सिलेक्ट करें। रन पिंग टेस्ट बटन को दबाएँ और नीचे कुछ ड्रॉप डाउन लिस्ट में G S M auto P R L को सिलेक्ट करें। रेडियो सिग्नल को क्लोज़ कर दें और फ़ोन को रिस्टार्ट करें। Fourth method, update software. यदि आपको सारे स्टेप्स फॉलो करने के बाद भी नेटवर्क नॉट अवेलेबल एरर आ रहा है तो अपने मोबाइल के सेटिंग में जाएँ और सॉफ्टवेयर अपडेट करें। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के लिए आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने होंगे। Setting, about device, software update, check for update. यहाँ एक सिंपल ऑप्शन है अपने एंड्रॉयड मोबाइल पर नेटवर्क लाने के लिए। Method five, remove your battery and SIM card. Mobile में नेटवर्क प्रॉब्लम का होना प्रॉब्लम आपके सिम कार्ड को ठीक से न रखे जाने के कारण भी होता है, इसीलिए नेटवर्क नॉट अवेलेबल एरर आपके मोबाइल के स्क्रीन पर नज़र आती है। ये इस समस्या का समाधान करने के लिए आपको कुछ स्टेप्स को फॉलो करना होगा। जैसे आपको पावर बटन और होम बटन को एक साथ पकड़ना होगा जब तक कि आपका एंड्रॉयड डिवाइस बंद ना हो जाए। यदि आपके एंड्रॉयड डिवाइस में होम बटन नहीं है तो इस स्टेप को वॉल्यूम अप की और पावर बटन के साथ करें। जब आपका डिवाइस पूरी तरह से बंद हो जाए तब आप फ़ोन की बैटरी निकालें। होम बटन और पावर बटन को एक साथ दस बार दबाएं, फिर एक दो मिनट के लिए पावर और होम बटन को दबाकर रखें। ऐसे सभी स्थिर चार्ज ख़त्म हो जाएंगे। अपनी बैटरी डालें और अपने एंड्रॉयड डिवाइस को ऑन कर लें। बैक कवर को अभी ना लगाएं। जब आपका फ़ोन ऑन हो जाए तो तीन बार सिम कार्ड डालें और फिर रिमूव करें। अब आपका फ़ोन रिस्टार्ट करें। आपके फ़ोन को रिस्टार्ट करने के बाद आपको मोबाइल में नेटवर्क प्रॉब्लम नहीं होगी। Six method, factory reset. Mobile के सेटिंग में जाए और फैक्ट्री रीसेट करें। यह दो तरीके से किया जा सकता है, setting, backup and reset, factory data reset. Method method B, up अपना एंड्रॉयड डिवाइस ऑफ करें। इसके बाद होम और पावर और वॉल्यूम बटन को कुछ सेकंड के लिए पूरी तरह से दबाए रखें जब तक कि एंड्रॉयड लोगो स्क्रीन पर दिखाई ना दे। किसी भी ऑप्शन को हाईलाइट करने के लिए वॉल्यूम डाउन बटन का यूज़ करें और इसको कंफर्म करने के लिए पावर बटन का यूज़ करें। फैक्ट्री रीसेट ऑप्शन को हाईलाइट करें और पावर बटन का यूज़ करके इसको कंफर्म करें। इसके बाद delete all user data choice करें और इसको कंफर्म करें। कुछ सेकंड तक वेट करें, आपका एंड्रॉयड डिवाइस रोबोट हो रहा होगा। फ़ोन को फिर से चालू किया जाएगा।
इसके अलावा एक वजह और भी हो सकती है नेटवर्क नहीं होने का, वो ये कि आपके फ़ोन के बैक कवर ठीक तरह से नहीं लगने से सिम कार्ड पावर वे में इंसर्ट नहीं हो पाती है। कुछ हैंडसेट में ऐसी प्रॉब्लम देखी जा चुकी है, तो इन छोटी छोटी चीज़ों पर भी एक बार आप गौर ज़रूर करें। और यदि दिए गए सारे जो आपको मैंने Tricks बताए वो काम नहीं आती तो ऐसे में नेटवर्क जाने के दो मेजर रीज़न हो सकते हैं। आपके फ़ोन में एंटीना में कुछ गड़बड़ है या फिर फ़ोन के पीसीबी बोर्ड ख़राब हो चुकी है, तो आपको नज़दीकी सर्विस सेंटर में कांटेक्ट करना होगा। फ्रेंड, उम्मीद करती हूँ आपको इस वीडियो में मोबाइल में नेटवर्क प्रॉब्लम ठीक करने की हेल्प मिल गई होगी। यदि आप अपने मोबाइल स्मार्ट एंड्रॉयड स्मार्टफोन के बारे में कोई टेक्निकल समस्या रखते हैं तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं, हम आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन ज़रूर देंगे। सो फ्रेंड, आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।